नमस्ते, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे चीकू की बर्फ़ी, जो कि बहुत ही tasty बनती है, बहुत इजीली बन भी जाती है। और ना अभी चीकू का सीज़न चल रहा है तो बाज़ार में चीकू बहुत ही अच्छे मिल रहे हैं, बहुत ही मीठे भी मिल रहे हैं, तो चीकू की बर्फ़ी बनाना बनता है। तो इसीलिए मैंने 600 ग्राम जितने चीकू ले लिए, वॉश कर लिया, छील भी लिया। अब क्या करेंगे, इसे ग्रेटर की मदद से हम ग्रेट कर देंगे और थोड़े बहुत चीकू हम मैश भी कर देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने चीकू को ग्रेट कर दिया। अब क्या किया, एक कढ़ाई ली, कढ़ाई में घी डाल दिया। घी जब मेल्ट हो गया तब इसके अंदर डाल दिया मैंने ग्रेट किया हुआ चीकू। बस अभी काम शुरू होगा, क्योंकि 10 से 12 मिनट के लिए हमें इसे चलाते रहना है, चलाते ही रहना है जब तक इसका पानी जल ना जाए। तो 10 से 12 मिनट तो लगते हैं। अगर पानी रह गया तो अपना चीकू का बर्फ़ी या हलवा अच्छा नहीं बनेगा, ये खास ध्यान रखना है। और आंच हमें धीमे ही रखनी है ताकि ये चीकू जल ना जाए, बस ये ध्यान रखना है। तो देखिए इसका कलर ऐसा हो गया, इसका मतलब इसका पूरा पानी जल गया। तो इसके बाद इसके अंदर डालेंगे हम मावा। तो मैंने 250 ग्राम जितना मावा लिया है वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। आप चाहो तो मावा को भी ग्रेट कर सकते हो, लेकिन मैंने ऐसे ही डाल दिया क्योंकि हमें 3 से 4 मिनट मावा को भी पकाना है, तो ये अपने आप मिक्स हो जाएगा। इसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दी इलायची पाउडर और, और एसेंस डाला मैंने केवड़ा का। केवड़ा का एसेंस इससे बहुत ही अच्छा लगता है, तो मैंने केवड़ा एसेंस डाल दी 2 से 3 ड्रॉप। बस अच्छे से मिलाया। देखिए इसका ना एक खास ध्यान ये रखने हैं कि ये नीचे चिपकना नहीं चाहिए, अगर चिपका तो अपनी बर्फ़ी ख़राब हो जाएगी। तो बस ऐसा हो गया, तो फ्लेम बंद कर दी, ऊपर से एक चम्मच घी और डाल दिया। फिर एक मोल्ड लिया, मोल्ड के अंदर मैंने घी से पूरा ग्रीस कर दिया और इसके अंदर अपना पूरा मिक्सचर चीकू का डाल दिया और अच्छे से फैलाया। मैंने ये जो मेरा मोल्ड है ना ये बड़ा है तो ये आधा ही भरेगा, क्योंकि मेरे चीकू थे 600 ग्राम, मावा था 250 ग्राम, तो ये मोल्ड मेरा बड़ा है तो आधा ही मैंने भरा है। तो अच्छे से फैलाने के बाद मैंने इसके ऊपर डाल दी बादाम की चिप्स। चिप्स को ऊपर अच्छे से फैलाया और इसको अच्छे से दबा दिया ऊपर ताकि ये निकले नहीं। फिर जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे कट कर देंगे। तो 6 से 7 मिनट के बाद ये ठंडा हो गया, तब मैंने इसे कट कर दिया। कट करने के बाद अगर आप चाहो तो चांदी का वरक लगा सकते हो, नहीं तो ये ऐसे ही अच्छा लगता है। तो मेरे पास था तो मैंने वरक भी इसके ऊपर लगा दिया। तो देखिए इतना मस्त लग रहा है, बिल्कुल हलवाई जैसा, टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा बनता है। देखिए तो अगर आप इस तरह से एक बार ट्राई भी कर सकते हो तो ट्राई करिए, बनाइए। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, take care, bye bye.